हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है यार इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है Magnet Brains. मैं हूं आपका अपना Zeeshan sir, your maths mentor, और आज class 9th के बढ़िया से प्यारे से दमदार बच्चों के लिए लाया हूं lines and angles का daily practice question part 3 boss. और आप सभी जानते हो यार, Magnet Brains विश्वास रखता है 100% फ्री क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कराने में। एंड आप तो शुरू से ही जानते हो Magnet Brains की क्वालिटी क्या है बॉस, राइट? तो अपने प्यार ऐसे ही बनाए रखिए, अपना प्यार ऐसे ही, अपना सपोर्ट ऐसे बनाए रखिए और बढ़िया से पढ़ाई करिए Magnet Brains के साथ, हम सबके साथ, ठीक है। क्वालिटी एजुकेशन से कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, and that too free of cost. चलो दोस्त, आज चलते हैं, हम शुरू करते हैं lines and angles का डेली प्रैक्टिस क्वेश्चन का पार्ट 3 शुरू करते हैं बॉस। पार्ट 2 आपने देखा नहीं हो तो देख लेना यार, जरूरी है, ठीक है। चलिए बॉस, ये रहा हमारा क्वेश्चन 1, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं यार, अगर नोटबुक पेन पेंसिल लेकर नहीं बैठे हो तो बॉस आप अपना नुकसान कर रहे हो यार, नुकसान नहीं करना है। पॉज करो वीडियो को, पेन कॉपी पेंसिल नोटबुक लाओ और इस क्वेश्चन को पढ़ के पहले खुद अटेम्प्ट करने की कोशिश करो। हो जाए तो बल्ले बल्ले, नहीं हो तो भाई यहां तो सर खड़े हैं, टेंशन नहीं लो, ठीक है। चलो सर जी, क्वेश्चन नंबर 1 ये रहा। <clears throat> ओके, क्या है question number 1 sir? AP and BQ are the bisectors of two alternate angles. AP and BQ, sir AP जो है ये दो ऑल्टरनेट Angles के बाइसेक्टर हैं बॉस। ऑल्टरनेट Angles बोला है बस, लाइंस पैरेलल नहीं दी है। मेरी बात सुनो, ये दोनों लाइंस पैरेलल अभी फिलहाल नहीं दी गई है, ठीक है सर। थोड़ा बड़ा बनाता हूं फिगर। ये है सर ऊपर वाली पहली लाइन, और सर ये थोड़ी और ऊपर बनाई जाए यार, है ना, थोड़ी सी और ऊपर बनाई जाए। हाँ, इसको अपन कट कर लेते हैं ऐसे, और इसको ले चलते हैं थोड़ा सा, थोड़ा सा क्या काफी ऊपर ले चलते हैं, बस ठीक है। इसकी कॉपी बना सकते हैं क्या अपन, देखें। आ, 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 नहीं, हाँ कॉपी बन गई यार, बढ़िया है तो। चलो ये बना दिया अपन ने सर। ओ ये क्या हो गया, चलो भैया सही है। चलो ये बना दी अपन ने दूसरी एक और नीचे लाइन पैरेलल, जो इसके, सॉरी पैरेलल नहीं है बॉस, पैरेलल नहीं है यार, तौबा तौबा, पैरेलल नहीं है अभी, पैरेलल नहीं है, ठीक है। और यहां से एक ट्रांसवर्सल गई कुछ इस प्रकार, थोड़ी खड़ूस सी ट्रांसवर्सल है, ये खड़ूस टाइप की ट्रांसवर्सल इस प्रकार यहां आ गई, ठीक है। थोड़ा सा, थोड़ा सा प्यार से ये बना दिया अपन ने ट्रांसवर्सल, <clears throat> ठीक है सर। अब क्या सर, अरे नाम भी तो दे दो दोस्त। ये पॉइंट का नाम इन्होंने दिया ए, ये पॉइंट का नाम इन्होंने दिया बी बॉस, बी, ठीक है बॉस, इस पॉइंट का ए से पी पे जो लाइन आ रही है वो अभी अब बाद में बनाएंगे। सर ये जो लाइन एल है ना, इसका कोई नाम दो यार अच्छा सा। सर पी क्यू नाम दे देते हैं, पी क्यू। ठीक है सर, इसको भी नाम दे दो, इसको एम एन नाम दे देते हैं, एम एन। और बॉस इसको भी कोई नाम दो यार, तो इसको नाम दे देते हैं अपन वाई जेड, वाई और ये हो गया सर जेड। ठीक है, चलो नामकरण तो हो गया सर। ओके, हमसे बोला गया कि AP and BQ are the bisectors of two alternate angles formed by two intersection, formed by the intersection of transversal with parallel lines L and M. अब दी है parallel, parallel line L and M parallel दी है बॉस, तो हम लिखेंगे गिवन। सबसे पहली चीज है हमें lines L and M parallel दी गई हैं। ठीक है सर, क्या गिवन है? L पैरेलल M। जैसे ही पैरेलल लाइंस दे दी, पैरेलल लाइंस के सारे सिस्टम एक्टिवेट हो जाएंगे। कैसे सर? <clears throat> बॉस अगर ये दोनों पैरेलल लाइंस हैं तो यार ये एंगल जिसका ये बाइसेक्टर बना रहे हैं और ये पूरा एंगल इक्वल होगा, alternate angles are equal of parallel lines. Ji sir, तो अपन PAB, angle PAB, angle PAB PAB will be equal to, equal होंगे NBA, NBA, angle NBA। अब सर ये कैसे इक्वल होंगे, तो भैया रीजन लिखना इज मस्ट, रीजन लिखना जरूरी है सर। तो अपन ने लिख दिया alternate angles, ALT, alternate लिख दिया। ठीक है सर। अच्छा सर, अगर ये दोनों इक्वल है तो हम इनको कुछ ना कुछ तो वेरिएबल मान सकते हैं। टू एक्स टू एक्स मान लो दोनों को, टू एक्स टू एक्स क्यों, एक्स एक्स क्यों नहीं सर? क्योंकि बाइसेक्टर बनाएंगे ना यार, अभी अपन, अभी अपन बाइसेक्टर बनाएंगे और टू एक्स का आधा आधा हो जाएगा एक्स एक्स, इसीलिए टू एक्स लिया जाता है। तो बॉस यहां लेट कर लेते हैं अपन, बॉस अपन लेट कर लेते हैं, क्या लेट कर लेते हैं सर? अपन लेट कर लेते हैं इन दोनों को एक्स के, टू एक्स के बराबर, angle PAB equal angle NBA is equal to two x. Sir दोनों को हमने टू एक्स के बराबर लेट कर लिया, मान लिया कि दोनों यार टू एक्स को डिनोट दिखा रहे हैं, टू एक्स है दोनों। ठीक है सर, तो बॉस ये हो गया पूरा टू एक्स और ये भी इक्वल है तो ये हो गया टू एक्स, दोनों टू एक्स टू एक्स हो गए। यस सर, बिल्कुल सही बात है। अब सर जब दोनों टू एक्स हो गए तो अब बनाते हैं इनके अपन बाइसेक्टर्स। ठीक है, अभी तो इरेज कर देता हूं मैं, अभी इसको इरेज कर दो और इसको भी इरेज कर दो। अब इनके बाइसेक्टर्स बनाते हैं यार, इनके बाइसेक्टर्स बनाते हैं, चलो बाइसेक्टर बनाते हैं। ठीक है, बाइसेक्टर ये बनाया सर, ये बनाया और ये बनाया। ठीक है सर, ये हो गया बाइसेक्टर इसका, ये हो गया बाइसेक्टर इसका। सर नाम भी लिख दो सर। ठीक है, इसका नाम है ए पी, बॉस ए पी। अच्छा पी है ये, तो इसको यार पी नहीं ले सकते, फिर अपन इसको पी नहीं ले सकते, यहां ऑलरेडी पी है तो इसको अपन आर ले लेते हैं, दिस इज आर।
आर, तो <clears throat> ये आर हो गया, ठीक है। तो यार यहां भी आर ए बी हो जाएगा, ये आर ए बी हो जाएगा, आर हो जाएगा बच्चों, ये this is R, this is R and this is also R, ये आर ए बी हो गया, ठीक है। रब, वाओ, रब बन गया। चलो सर ये पी है, दिस इज पी, ठीक है, एंड दिस इज क्यू। अरे यार ये क्यू दिया है तो ये क्यू यहां से हटाना पड़ेगा, मैंने पहले देखा नहीं, चलो कोई नहीं। <clears throat> आर एस दे देते हैं, एस बोल दूं क्या इसको? हाँ एस दे दो सर। एस तो नहीं है, एस तो नहीं है ना, आई थिंक एस नहीं है, ठीक है, एस नहीं है। चलो पानी पी लूं यार मैं, फिर अपन आगे काम करते हैं, ठीक है। चलो चलो, तो <clears throat> अपन ने इसको एस ले लिया, आर ए एस, अरे इसको एस लिखो यार अच्छे से, कोई एस लिख दिया इसको, ठीक है, आर ए एस ले लिया। अब मेरी बात सुनना बॉस, मेरी बात सुनना गौर से, ठीक है। अब ये पूरा अपन ने 2x लिया था और इसको भी 2x लिया था, दोनों इक्वल थे इसलिए 2x 2x ले लिया था। तो बच्चों तुम्हें पता है यार ये वाला कितना हो जाएगा सर, ये x हो जाएगा और ये भी x हो जाएगा, 2x का आधा आधा हो जाएगा सर, लिख दो x और x। सर ये भी 2x था तो ये कितना कितना हो जाएगा बच्चों, ये और ये भी कितना कितना हो जाएगा बॉस, ये दोनों भी 2x के हाफ हाफ x और x हो जाएंगे, ठीक है बॉस। यस सर, समझ में आ रहा है ना? ठीक है सर, बिल्कुल समझ में आ रहा है सर, ठीक है। अब बात की जाए सिर्फ इन दोनों लाइंस की, क्योंकि हमें यही पैरेलल कराना है, एपी पैरेलल बीक्यू कराना है बॉस, ये पैरेलल कराना है हमें, ठीक है, करा देंगे यार, कोई बड़ी टेंशन नहीं है, कोई बड़ी टेंशन नहीं है। तुम सिर्फ इन दोनों लाइंस को बनाओ बॉस, <clears throat> सिर्फ इन दोनों एपी और बीक्यू। सर ये हो गई AP, this is AP and this is BQ. Sir ये हो गई अपनी एपी, देखो ये एपी हो गई और सर ये हो गई अपनी बीक्यू, ठीक है सर। ये दोनों लाइन पैरेलल करानी है। बस एक बात बताओ, अगर ये एंगल और ये एंगल जो जेड वाले एंगल है, yes they are alternate angles. अभी पैरेलल वैरलल को भूल जाओ, just forget. P A B angle P A B, sir जी ये क्या है, ये एक्स थी सर, देखो ये एक्स है, है ना बॉस, ये एक्स है। Sir Q A B, angle Q A B, sir ये क्या है, क्यू ए बी नहीं क्यू बी ए सर, क्यू बी ए, क्यू बी ए सर ये भी एक्स। अरे भैया ये एक्स आया कैसे, वो थ्योरी तो लिख दो। चलो यहाँ थ्योरी लिखते हैं, ठीक है, व्हाइट कलर से थ्योरी लिख देते हैं। सर थ्योरी लिखना जरूरी है यार। एपी इज बाइसेक्टर, अपन को पहले लिखना पड़ेगा number one, AP bisect angle AP bisects angle R A B, R A B, R A B, ठीक है सर। तो इसका मतलब आर ए पी और P A B, angle R A P और एंगल पी ए बी दोनों बराबर हो जाएंगे, दोनों इक्वल हो जाएंगे। P A B, R A B, R A P और पी ए बी दोनों टू एक्स के आधे हो जाएंगे, आर ए बी के आधे is equal to angle R A B के हाफ आधे। तो सर ये तो टू, टू एक्स है, तो सर ये भी एक्स हो जाएगा और बॉस ये भी एक्स हो जाएगा। सही बात है यार। अब एपी हो गया, अब बी क्यू का लिखना पड़ेगा बॉस। अब अपन को बी क्यू का लिखना पड़ेगा, तो पहले इसको हटा दें यहां से थोड़ा सा, तो इसको अपन हटा के थोड़ा साइड में यहां बना लेते हैं, ठीक है, और इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं। हाँ अभी तुम इधर साइड में हो जाओ, ठीक है। चलो <clears throat> सर अब इतना पार्ट अपन ने लिख लिया, अब बी क्यू का लिखेंगे बिल्कुल यहां नंबर टू डाल के, number two sir B Q bisects, B Q bisects, bisects angle N B A, angle N B A, angle N B A, ठीक है बॉस। इसका मतलब sir N B Q Q B A है ना, N B Q Q B A, angle N B Q और angle Q B A, angle Q B A sir दोनों बराबर हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे और दोनों एन बी ए के हाफ हो जाएंगे सर, दोनों एंगल एन बी ए के हाफ हो जाएंगे। सर ये टू एक्स था तो सर ये दोनों दोनों एक्स के बराबर हो जाएंगे, ये भी एक्स के बराबर, ये भी एक्स के बराबर। बात समझ में आई क्या? यस और नो? ठीक है सर। इसके बाद अपन ने ये लिखा कि sir P A B X Q B A X दोनों एक्स के बराबर है और दोनों सर गौर से देखो दोनों सर क्या है, दोनों है sir alternate angles and both are alternate angles also, ठीक है। एंड इसी के नीचे लिखेंगे and both are alternate angles also, दोनों ऑल्टरनेट एंगल्स भी हैं। अगर ऑल्टरनेट एंगल्स इक्वल आ जाए बॉस, दोनों इक्वल आ जाएं, तो ये कैसे पॉसिबल है? ये सिर्फ तभी पॉसिबल है जब ऑल्टरनेट एंगल्स पैरेलल लाइंस की वजह से बने। तो हमारा आंसर क्या आ गया? Therefore lines due to which alternate angles are made they are parallel, that is P AP parallel BQ, AP parallel BQ. Sir यही हमको प्रूव करना था। बॉस जल्दी से इसको कॉपी कर लो so that we may move and jump on to next question number two. <clears throat> जल्दी से कॉपी कर लो यार इसको, ठीक है। नेक्स्ट सर जी, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो बॉस नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू ये रहा boss, this is our question number two. उसी के जैसा है थोड़ा थोड़ा, बस अपोजिट है, फिगर वही है। आप क्वेश्चन नंबर टू को थोड़ी देर के लिए, क्वेश्चन नंबर वन को दिमाग से थोड़ी देर के लिए निकाल दो। अगर आपको क्वेश्चन नंबर दो यानी क्वेश्चन नंबर टू अच्छे से समझना है दोस्त, तो आपको ये निकालना पड़ेगा फिलहाल अपने दिमाग से, ठीक है बॉस। चलो चलते हैं सर आगे। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि भैया इस फिगर में bisectors AP and PQ, sir AP and BQ bisectors हैं, ऑल्टरनेट इंटीरियर Angles के आर पैरेलल, बाइसेक्टर्स पैरेलल दिए हैं, लाइंस पैरेलल करानी है। फर्स्ट क्वेश्चन में लाइंस पैरेलल दी गई थी, बाइसेक्टर्स पैरेलल कराने थे, <clears throat> यहां बाइसेक्टर्स पैरेलल दिए गए हैं। देखो बड़ा आराम से, बड़े आराम से खत्म करेंगे इस क्वेश्चन को। देखो <clears throat> बहुत गौर से सुनना, हमें गिवन क्या है बच्चा, हमें गिवन क्या है सर, हमें गिवन है एपी पैरेलल बीक्यू। बेटा बाइसेक्टर्स आर पैरेलल की बात हुई है, then show that L is parallel to M, ये हमें शो करना है। हमें क्या गिवन है सर, जल्दी से अपन पहले गिवन लिख लेते हैं। गिवन सर क्या गिवन है, AP parallel BQ, AP is parallel to BQ, ठीक है दोस्त, ये अपन को गिवन है। अब एपी और बीक्यू को अलग से बनाओ और जो Angles इक्वल आप मार्क कर सकते हो वो ढूंढो, ठीक है सर। कैसी बात कर रहे हो सर आप, आराम से बना लेंगे। बच्चों गौर से सुनना, ये एपी है और ये बीक्यू है, ठीक है बॉस। ये ए हटा दूंगा अभी, डिलीट कर दूंगा इसको, डिलीट कह रहा हूं, क्लियर कर दूंगा इसको, ठीक है, समझाने के लिए बना रहा हूं बस। बच्चा ये दोनों पैरेलल हैं, ये पैरेलल है, तो इसका मतलब ये एंगल और ये एंगल दोनों इक्वल हो जाएंगे, ऑल्टरनेट Angles पैरेलल वाली लाइंस में इक्वल होते हैं, ठीक है सर। तो इनके नाम लिखते हैं बॉस और जल्दी से लिखते हैं दे आर इक्वल। तो सर अपन नाम लिखेंगे PAB, angle PAB is equal to angle Q B A, Q B A, Q B A, angle Q B A. और सर इन दोनों को अपन लेट कर लेते हैं, लेट दोनों को x के बराबर, let both are equal to x, ठीक है। और रीजन भी लिखना जरूरी है, अनिवार्य है सर। तो अपन ने क्या लिखा, alternate interior angles are equal. ये कब इक्वल होते हैं, पैरेलल लाइंस में, इंटीरियर एंगल, ठीक है। पैरेलल लाइंस है ना बेटा, ये दोनों पैरेलल दी थी, ठीक है बॉस। अगर ये दोनों इक्वल आ गए बॉस, तो ये वाला एंगल और ये वाला angle both are actually x x के बराबर, बिल्कुल सही। अब थोड़ा बाइसेक्टर की बात कर लेते हैं, इसको अपन इरेज करें। अब थोड़े बाइसेक्टर की बात कर लेते हैं बॉस, ठीक है। मेरी बात सुनना यार गौर से। एक ये रे गई, रे नहीं लाइन गई, ठीक है सर, ठीक है। एक ये लाइन गई, पैरेलल नहीं है ये, ये पैरेलल प्रूफ करना है बॉस, ये पैरेलल है नहीं, नहीं तो आप इसको पैरेलल मान लो, ठीक है सर। एक ये लाइन गई, ठीक है बॉस। एक ये अपनी ट्रांसवर्सल गई, ठीक है बॉस। <clears throat> अब बात सुनो सर, ये जो भी एंगल है पूरा मुझे नहीं पता क्या है, इसका नाम भी लिखना जरूरी है, अपन नाम लिख लेंगे पूरा, इसको डिलीट, इसको इरेज नहीं करूंगा अब मैं, इसको पूरा नाम लिख देते हैं, ठीक है सर। <clears throat> इसको नाम दे देते हैं अपन आर एस, लाइन एल का नाम हो गया आर एस, और इसका नाम दे दें अपन यूवी, यूवी दे देते हैं, यूवी, ठीक है, ठीक है। और इसको नाम दे देते हैं अपन एम एन, तो नहीं है, नहीं है M N, M N, capital M capital N, ठीक है सर, ठीक है। इसका नाम अपन को ऑलरेडी दिया है उन्होंने, इस पॉइंट का नाम इज ए और इस पॉइंट का नाम इज बी, ठीक है सर। तो नाम इसका ए हो गया और इसका नेम हो गया बी, ठीक है सर। <clears throat> बच्चों अब ध्यान दो मैं क्या बोल रहा हूं, ध्यान देना बच्चों। ये आर ए बी क्या है मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ बॉस अपन को जो ए पी दिया गया था वो इसका बाइसेक्टर था। बच्चों ए बी वी अपन को नहीं पता क्या है, पर हाँ यार ये जो दिया है ये इसका बाइसेक्टर है, ठीक है। ये क्यू है और ये पी है। यार सुनो मेरी बात सुनना, आर ए बी यहां बनाता हूं साइड में, तुम्हें अच्छे से समझाता हूं। ये है R A B, R A B. Sir ये जो बीच में लाइन गई इसने क्या करा, इस आर ए बी को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। बाइसेक्टर है ए पी, बाइसेक्टर मतलब दो इक्वल पार्ट्स में फोड़ दिया इसको, ठीक है सर।
तो इसका मतलब बॉस ये वाला एंगल और ये वाला एंगल तो इक्वल होगा। Is it? Yes sir, equal होगा। तो बॉस अपन को लिखना पड़ेगा। ऐसे ही बच्चों बी क्यू इस पूरे एंगल का वी बी ए का बाइसेक्टर है, तो बॉस इसका मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी इक्वल होगा। हाँ यार बिल्कुल सही बात है, ये भी इक्वल होगा। समझ गए ना बॉस? बॉस समझ गए ना बॉस? ठीक है सर, इसको इरेज करो, लिखना पड़ेगा बॉस, बहुत सारा ढेर सारा लिखना पड़ेगा, तो चलो लिखते हैं। एपी बाइसेक्टर <clears throat> है इस ऑल्टरनेट एंगल आर ए बी का, ठीक है बॉस। इसका यार वी नाम हटा दे रहा है, वी बी बहुत अजीब सा लग रहा, इसको अपन नाम दे देते हैं टी, वी टी, टी नाम दे देते हैं, ठीक है चलो ओके। तो अपन लिखते हैं AP is the bisector of AP, ऐसे एरो लगाते हैं कि सर हम पहली बात लिख रहे हैं, एपी बाइसेक्ट एंगल, दो इंटीरियर एंगल्स के बाइसेक्टर्स दिए हैं, AP bisects angle R A B, angle R A B, AP ने एंगल आर ए बी को बाइसेक्ट कर दिया, आर ए बी, तो इसका मतलब आर ए पी और पी ए बी बराबर हो जाएंगे। हाँ सही बात है, यहां पर इसका मतलब angle R A P, R A P और पी ए बी इक्वल हो जाएंगे और एंगल पी ए बी इक्वल है, ठीक है, ठीक है, है ना, ये और ये इक्वल हो जाएंगे बॉस। बॉस ये वाला एंगल तो अपना एक्स आया था, अपन ने लेट किया था, इन दोनों का इक्वल कराया था, याद है ना, एक्स किया था। तो अगर सर ये एक्स तो सर ये भी एक्स, हाँ सर ये भी एक्स होगा। Getting my point? Yes sir. तो अपन ने लिख देना है कि सर आर ए पी और पी ए बी दोनों, अब देखना पी ए बी क्या है, पी ए बी एक्स के बराबर है, तो इफ पी ए बी अपन लिखेंगे if angle P A B is equal to x degree या x, then R A P, R A P, R A P ये भी एक्स हो जाएगा sir, angle R A P will also be x. और बस आर ए बी एंगल कितना हो जाएगा, angle R A B will be x plus x two x. Sir जी ये हमें लिख देना है। बात समझ में आ गई? Yes sir. अब लिखना शुरू करेंगे सर, एपी बाइसेक्ट हो गया, अब बी क्यू बाइसेक्ट की बात करेंगे सर। अब बी क्यू बाइसेक्ट की बात करते हैं सर। बी क्यू इतना तो आपको लिखना पड़ेगा बॉस, ये, अ, लिखने का क्वेश्चन ज्यादा है, सॉल्यूशन नहीं है इसमें इतना, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है ये ज्यादातर। B Q bisects Angle T B A, T B A, T B A, ठीक है। तो अगर टी बी ए को बाइसेक्ट किया बॉस तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल हो जाएगा। ऑफ विच ये वाला angle, I am talking about this angle, this and this will be equal. हाँ सर, तो नाम लिख दो T A Q, Q A, Q B A, T B A, T B Q. तो सर यहां से हमें समझ में आया एंगल टी बी क्यू इक्वल हो जाएगा, बराबर हो जाएगा सर किसके, sir Q B A, Q B A, angle Q B A के। अच्छा, ये दोनों इक्वल हो गए बच्चा। अगर ये क्यू बी ए एक्स है सर, ये एक्स है, गौर से देखो सर बच्चा, अगर ये एक्स है, दिस इज एक्स, तो सर ये बाइसेक्टर था, ये दोनों तो बराबर हो गए, तो सर ये भी एक्स होगा। हाँ यार ये भी एक्स होगा, सही बात है। तो यहां लिखना पड़ेगा बॉस हमें, यहां हमें डिनोट करना पड़ेगा, अच्छे से मेंशन करना पड़ेगा क्या कि if angle T B, sorry T B Q नहीं, Q B A, angle Q B A is equal to X, then, then QBA is equal to X, then TBA will also be equal to X. Then angle TBA will also be equal to X. और फिर सर ये पूरा एंगल कितना बन जाएगा, TBA, TBA, TBA नहीं यार, TBQ था ये, ये TBQ है। Then TBQ will also be equal to X और TBA ये पूरा बन जाएगा X plus X 2X. Therefore angle TBA will become equal to x plus x 2x के बराबर। जी सर, अब इसको कर दो भैया हाईलाइट। भैया इन दोनों चीजों से गेम ओवर हो गया भाई साहब। इक्वेशन 1, इक्वेशन 2, क्लियर बात समझ में आई? ठीक है। हाँ सर, लेंदी तो जा रहा है, स्लो और डिटेल में समझाने के लिए वक्त तो लगता है boss. Quality over quantity prefer किया करो, क्वालिटी सबसे पहले होनी चाहिए, भले ही क्वांटिटी कम हो जाए, क्वेश्चंस की काउंटिंग कम हो जाए, पर क्वालिटी इज मस्ट। ठीक है सर। अब हमें प्रूव क्या करना था सर, ये तो बताओ। तो बच्चा हमें प्रूव करना था कि line L and line M are parallel. लो हो गई सर, कैसे हो गई देखो बॉस, देखना मैंने लाइन एल और एम बनाई, <clears throat> मैंने लाइन एल छोटी सी बना दी और एम छोटी सी बना दी। पैरेलल है कि नहीं अभी हमें नहीं पता, और हमने ट्रांसवर्सल खींच दी बॉस, यहां ये ट्रांसवर्सल बना दी। ठीक है, ट्रांसवर्सल थोड़ी सी स्लेंटेड बना दूं, देखो ये ट्रांसवर्सल बना दी सर। ठीक है, मेरे प्यारे बच्चे गौर से बता दे, गौर से बता, अगर ये पूरा एंगल और ये पूरा एंगल इक्वल है, पहली बात तो ये दोनों एंगल्स हैं ऑल्टरनेट एंगल्स, और अगर ये दोनों लाइंस की वजह से बनने वाले ऑल्टरनेट एंगल्स इक्वल भी हो जाएं तो समझ जाना ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं, है ना, पैरेलल की वजह से इक्वल आए हैं। तो सर इस एंगल का नाम क्या है? R A B, R A B, ठीक है sir, angle R A B is equal to boss two x, ठीक है सर। इसका नाम क्या है? Angle T B A, angle T B A, angle T B A. Sir इसका क्या है? इसकी ये भी टू एक्स आया था बॉस, देखो ना first equation second equation, sir ये भी टू एक्स के बराबर आया। अब ये दोनों इक्वल आ गए तो अपन लिखेंगे angle R A B is equal to angle T B A, R A B is equal to angle T B A, T B A, ठीक है बॉस, आप सही कह रहे हो, बिल्कुल सही कह रहे हो सर आप। अब क्या सर, ठीक है इक्वल आ गया, उसके बाद क्या बच्चों हो गया अब तो खेल, कैसे हो गया सर खेल? देखो ये दोनों इक्वल भी है and both are alternate also, and both are alternate also, both are alternate also, alternate angles also. Sir अगर ये दो एंगल्स ऑल्टरनेट हैं और इक्वल भी हैं या इक्वल हैं और ऑल्टरनेट भी हैं तो ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? ये तभी पॉसिबल हो सकता है बॉस जब ये दोनों एंगल जिन दो लाइंस की वजह से बन रहे हैं वो दोनों पैरेलल हो। तो इसका मतलब this line and this line is parallel, M is parallel to L, therefore L is parallel to M. लीजिए बॉस, हैंड्स प्रूव्ड। ठीक है, इसको जल्दी से कॉपी कर लो यार अपनी अपनी प्यारी प्यारी नोटबुक्स में, so that we may jump on to next question. ठीक है बॉस, जल्दी से कर लो यार। <clears throat> चलो next question number three sir, question number three ये रहा। <clears throat> अभी इजी इजी क्वेश्चंस आएंगे बच्चों। In figure B A is parallel to ED, sir कहां है? B A is parallel to ED, ठीक है बॉस। अभी और दूसरा BC parallel EF, इसको देखेंगे अभी। Show that ABC angle is equal to angle DEF, ABC angle is equal to DEF, ठीक है। These are the angles, ये हमें इक्वल प्रूफ करना है, ठीक है। चलो <clears throat> हिंट विंट मत देखो क्योंकि हिंट कभी भी एग्जाम में नहीं दी जाती है। हम करेंगे कैसे बॉस, जल्दी से देखो।
ठीक, बहुत गौर से देखना, हमने गौर से एक काम किया, या तो आप पहले इन दोनों पैरेलल को देख लो या इन दोनों, चलो इसको देखते हैं, बीसी पैरेलल ईएफ देखते हैं, गौर से सुनना बेटा, बीसी ये हो गया बीसी और ये हो गया सर ईएफ, ये पैरेलल दिया है अपन को, ठीक है, ये अपन को पैरेलल दी गई है, ठीक है सर, <clears throat> ये पैरेलल है बच्चा, लिखो सर बी सी एंड इसको लिख देता हूं मैं यहां बाहर ई एफ, ठीक है, जो इस पे काम करेंगे अपन वो काम फिर मैं इरेज कर दूंगा ई एफ, ठीक है सर, ठीक है। ओ यहां पे एरोज नहीं लगे बच्चा। अगर अपन ऊपर से एक ट्रांसवर्सल ऐसी बनाते हुए लाए, एक ट्रांसवर्सल ऐसी बनाते हुए लाए, एक ट्रांसवर्सल ऐसी बनाते हुए लाए, तो ये जो एंगल है ये पैरेलल है बच्चा, ये दोनों पैरेलल है, ये एंगल और ये एंगल सर इक्वल आ जाएंगे, दे विल बी इक्वल। हाँ सर बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात कह रहे हो सर आप, बिल्कुल सही। तो इस एंगल का नाम है डीईएफ और इस एंगल का नाम है ईपीसी या डीपीसी, जो आपको लिखना है वो बिल्कुल सही बात है सर। तो सर हमें समझ में आ गया, भाई हम जो लिखने वाले हैं वो ध्यान से सुनना बेटा, जो अपन लिखने वाले हैं, जो अपन राइट करने वाले हैं, क्या सर? पहली बात, इन दोनों लाइन का नाम लिखो, गिवन, क्या गिवन है sir? EF is parallel to BC, EF is parallel to BC, ठीक है सर, लिख लिया। नेक्स्ट, जब EF और BC पैरेलल है तो this line is playing the role of transversal, ठीक है सर। तो DEF, सर ये DEF और सर DPC, DPC या EPC आप लिख सकते हो, कोई समस्या नहीं है। तो सर यहां से पहला हमारा जो रिजल्ट निकला वो निकला DEF, angle DEF is equal to angle EPC, angle EPC, angle EPC, ठीक है सर। रीजन, रीजन, रीजन है बच्चों कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल, ये दोनों कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं सर, ठीक है, बोथ आर कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स। तो सर अपन लिखेंगे कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है सर, दोनों कॉरेस्पॉन्डिंग Angles हो गए। This will become equal to this. ठीक है बॉस, ठीक है, समझना बात को। अब मैं इसको कर रहा हूं बॉस इरेज। अब हम आते हैं बॉस अपने दूसरे अध्याय की तरफ। अब इन दोनों लाइंस को बनाओ जो पैरेलल है, इन दोनों लाइंस को बना दिया जो पैरेलल है, बना दिया। अब इन दोनों लाइंस जो पैरेलल लाइंस आई यहां तक और ये बी तक, ये एक लाइन निकली सर, ये एक लाइन निकली फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, और नीचे बना देते हैं यार, <clears throat> नहीं नहीं, ई एफ जो आई, अच्छा ये दोनों नीचे तक ही बनानी पड़ेगी, हाँ नीचे तक ही बनानी पड़ेगी यार इसको, ठीक है सर, ये पूरी नीचे तक बनाओ। अरे रुक जा बेटा रुक जा, थोड़ी सी तो रुक जा, अब रुकेगी, हाँ अब रुक गई, ठीक है सर। ये दोनों लाइंस पैरेलल दी गई हैं जिसको थोड़ा सा बढ़ा दिया, एक्सटेंड कर दिया। तो सर अगर ये दोनों लाइन पैरेलल दी गई हैं तो ये दोनों Angles इक्वल होंगे, है ना, और वो कॉरेस्पॉन्डिंग Angles बन रहे हैं। हाँ सर बिल्कुल सही बात है। तो सर एक काम करते हैं, इसको भी अपन सेम चीज करके लिख लेंगे, इसको साइड में करो सर, अब अपन लिखना शुरू करते हैं, ठीक है। चलो बॉस लिखना शुरू करें। क्या लिखना है बॉस? अपन को लिखना है कि A B is parallel to DE, सबसे पहला गिवन, गिवन, ठीक है सर। क्या, क्या गिवन, क्या लिखना है हमें? लिखना है boss A B is parallel to DE. अब डीई बोल दो या डीपी बोल दो, because EP हमने उसी लाइन को आगे एक्सटेंड कर दिया, ठीक है। तो अपन इसकी जगह अपन ये भी बोल सकते हैं A B is parallel to DE की जगह डीपी, डीपी, ठीक है सर। अच्छा अगर ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं तो ये नीचे वाली लाइन एक ट्रांसवर्सल का काम कर रही है और ये एंगल और ये एंगल हो जाएंगे कॉरेस्पॉन्डिंग Angles, और कॉरेस्पॉन्डिंग Angles पैरेलल लाइंस में इक्वल होते हैं। तो इस दोनों का नाम लिखो बच्चा, क्या नाम है इन दोनों का नाम? सर इसका नाम है ए बी सी। देयरफॉर हम, हम रिजल्ट लिख रहे हैं angle A B C is equal to, इसका नाम क्या है बॉस? इसका नाम है E P C, E P C, E P C लिख लो चाहे डीपीसी लिख लो, आपकी इच्छा है। एंगल ईपीसी। रीजन क्या है बॉस? सर इसका लिखने का रीजन है कॉरेस्पॉन्डिंग Angles आर इक्वल जब पैरेलल लाइंस की वजह से बने।
Corresponding, corresponding angles. ठीक है सर, समझ में आ गई बात? यस सर, इसको इरेज करो, बस हो गया क्वेश्चन खत्म। <clears throat> सर दो इक्वेशंस हमने बिल्डअप कर ली, इक्वेशन नंबर ये हो गई वन और ये हो गई sir equation number, let us से यहां लिख देता हूं मैं इक्वेशन नंबर टू। सर दोनों इक्वेशनों को जरा ध्यान से देखो, दोनों इक्वेशन को ध्यान से देखो। देखो लिख रहा हूं मैं, angle DEF is equal to angle, angle EPC। ठीक है सर, और इसको भी लिख दो sir, angle ABC is equal to angle EPC। EPC और डीपीसी एक ही बात है, घबराना नहीं। अब सर दोनों में ईपीसी ईपीसी इक्वल आ गई, दोनों में एंगल ईपीसी ईपीसी इक्वल आ गया, इसका मतलब ये डीईएफ और एबीसी भी इक्वल होंगे। तो अपन क्या लिखेंगे, therefore by equation one and two, by equation one and equation two, DEF is equal to ABC या ABC is equal to DEF, ABC is equal to angle DEF। ठीक, डन सर, ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड भी कंप्लीट। और यही अपन को प्रूव करना था, डी एबीसी डीईएफ, तीन लेटर जब भी लिख के आए टेंशन नहीं लेना, एंगल की ही बात हो रही है। This is angle ABC and angle DF. आपको पता है यार तीन लेटर एंगल को यूज करने, एंगल को डिनोट करने के काम आते हैं, तो दीज आर एंगल्स, राइट। चलो इसको जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो boss, so that we may move on to next question. Next question number sir four, ये है क्वेश्चन नंबर फोर, ये अच्छा क्वेश्चन है यार। In figure BA is parallel to ED, sir BA ED के पैरेलल है, ठीक है sir. Show that this angle plus this angle is equal to 180। बहुत ही सादा सिंपल और सुशील क्वेश्चन है ये, देखो कैसे, ये, ये और ये पैरेलल है, थोड़ा दूर बनाता हूं, ठीक है, ये पैरेलल है, ये और ये पैरेलल है। पैरेलल के सिंबल्स लगाइए सर, चलो लगा देता हूं, अब तुम कह रहे हो इतना तो लगा देता हूं। This is parallel to this and this is parallel to this, ठीक है, ये पैरेलल है। नाम लिखते हैं सर, नाम लिखते हैं अपन, इसको ग्रीन कलर से ही लिखें यार, नियॉन से तो ज्यादा अच्छा रहेगा। सर ये है अपना A, this is B and this is अपना सी, दिस इज, uh, अपना बी, यहां लिखता हूं मैं बी, दिस इज अपना ई एंड दिस इज अपना और सबका, ठीक है, एफ। चलो नेक्स्ट, कुछ नहीं करना है, घरेलू काम करना है सर। और घरेलू काम क्या होता है? घरेलू काम अपन को इन लाइंस को थोड़ा थोड़ा बढ़ाना है, नथिंग एल्स। इस लाइन को बढ़ा दो थोड़ा सा, बस यहां तक बढ़ा दो बॉस, ठीक है। तो ये पर्पल कलर से जो मैं लाइन बनाऊंगा ये मतलब एक्सटेंड की है मैंने लाइन, ठीक है। ये डी है यार, ये डी है तो डी कर दूंगा इसको, ठीक है सर। ये अपन ने इस लाइन को एक्सटेंड कर दिया। अरे सीधी बन जाना बॉस, सही है, सीधी दिख रही है? मुझे तो नहीं लग रही। चलो बना दिया यार, सीधी है नहीं है आप देख लेना। This is a straight line और ये मैंने एक्सटेंड कर दिया और इसको एम नाम दे देते हैं सर, ये एम पे टच कर रही है, ठीक है। अब मेरी बात सुनना बॉस, सबसे पहले तो इसको सही करो सर, डी है ये, ठीक है, दिस इज डी, तो इस पे अपन डी लिख देते हैं सर, ठीक है। चलो अब बच्चों बात ऐसी है, गौर से सुनना, इक्वल एंगल्स आपको दिख रहे होंगे यार, देखो ये और ये पैरेलल, तो इसका मतलब ये एंगल और ये एंगल हो गए बॉस इक्वल हो गए ना, यस सर। तो जल्दी से लिखेंगे बॉस अपन कि A B is parallel to A B is parallel to E M, E M. और हाँ कंस्ट्रक्शन जरूर लिख देना, इस बार का कंस्ट्रक्शन मैं तुम पर छोड़ रहा हूं। यहां लिखना गिवन, यहां लिखना कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन क्या लिखोगे? Extend E D to M on B C, ठीक है, लिख देना ध्यान से। क्लियर? इतना बात समझ में आया? ठीक है, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। चलो बॉस जल्दी से इसको कंप्लीट करते हैं। अब सर जब ये दोनों जब ये दोनों पैरेलल है तो ये ट्रांसवर्सल का काम करेगी, ये दोनों इक्वल हो जाएंगे कॉरेस्पॉन्डिंग से ABC. Therefore angle ABC will become equal to angle DMC. DMC. Reason being, sir reason है दोनों कॉरेस्पॉन्डिंग Angles हैं, ठीक है, कॉरेस्पॉन्डिंग Angles, ठीक है सर, कॉरेस्पॉन्डिंग Angles हैं। अब मेरी बात सुनो, ये दोनों भी पैरेलल है बॉस, अपन को EF is parallel to BC दिया है, E F is parallel to B C given है, ब्रैकेट में लिख दो गिवन, वैसे अपन को आगे लिखना चाहिए था गिवन, कोई समस्या नहीं, ठीक है। अब जब ये गिवन है, तुम खुद सोचो, जब ये गिवन है तो इसका मतलब बॉस, गौर से सुनना, मोटी लाइन बनाता हूं, ठीक है, EF और BC, BC का MC लिख रहा हूं बस मैं, MC, ये दोनों पैरेलल हैं क्योंकि BC पैरेलल है तो MC भी, इसकी जगह MC लिखेंगे अपन। तो सर ये ये लाइन, ये जो पूरी लाइन बन रही है ट्रांसवर्सल, तो सर ये दोनों एंगल क्या होंगे, ये दोनों एंगल क्या होंगे बॉस, सोचो सोचो, ये दोनों एंगल को इंटीरियर होंगे सर, है ना, को इंटीरियर होंगे, करेक्ट, बात समझ में आ रही। और को इंटीरियर 180 होते हैं पैरेलल लाइंस में, तो सर हम लिखेंगे EF is parallel to BC की जगह हम लिखेंगे बॉस, BC की जगह MC लिखेंगे, हमें ये वाला पार्ट लेना है MC। तो इसका मतलब सर, इसका मतलब sir FED, angle FED plus angle CMD, angle DMC लिखो या CMD लिख लो, CMD लिखते हैं अभी फिलहाल। ये दोनों को इंटीरियर है सर, तो इन दोनों का सम कितना आएगा, इक्वल टू में 180, ठीक है बॉस, इसको हटाओ, is equal to 180 degree. Reason क्या है सर, रीजन है हमारा को इंटीरियर एंगल्स, को इंटीरियर एंगल्स जब पैरेलल लाइंस में बनते हैं तो सर उनका सम 180 होता है। अच्छा, CMD को पलट के लिखो, CMD को अब तुम DMC लिखो, DMC, मैं बता रहा हूं क्यों। एंगल FED हो गया बेटा, क्वेश्चन खत्म हो गया, प्लस एंगल CMD को मैं DMC लिख रहा हूं, DMC, ठीक है, इज इक्वल टू 180। अब DMC को प्यारे बच्चे हम इधर से चेंज कर देंगे इक्वेशन 1 से, DMC की जगह ABC लिख दो, FED plus angle ABC is equal to 180। Sir ये ABC कहां से आ गया, तो बॉस ये लिखना पड़ेगा आपको, इक्वेशन 1 से आ गया एकदम से ABC। और बच्चों यही हमें प्रूव करना था, डी DEF लिखना इसको, FED को DEF लिखना, अपना FED ये DEF लिख देना पलट के। तो देयरफॉर इनने जैसे लिखा हम वैसे ही लिखेंगे, angle ABC plus angle DEF is equal to boss 180 degree. Sir यही अपना आंसर हैंस प्रूव्ड, ठीक है, यही हमें प्रूव करना था। लास्ट में हैंस प्रूव्ड जरूर लिखना यार, सबका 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 फेवरेट वर्ड हैंस प्रूव्ड। जल्दी से कॉपी कर लो boss, so that we may move on to next question. जल्दी से कॉपी करो यार, है ना। <clears throat> चलो अब जब अपना ये क्वेश्चन फोर्थ कंप्लीट हो गया है बॉस, तो अब अपन चलते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ। ठीक है सर, इसको इरेज कीजिए, आगे क्वेश्चन फिफ्थ ये रहा सर। चलो इसको करते हैं सर। क्या है क्वेश्चन फिफ्थ में? In figure DE is parallel to QR, AP and BC are the bi BP are the bisectors of EAB and this respectively find APB. 90 degree है इसका आंसर। देखो कैसे तुम्हें रटवा दूंगा भाई, तुम्हें लर्न करवा दूंगा, दिमाग में सेट हो जाएगा। मेरी बात सुनना बॉस, ठीक है, बहुत गौर से सुनना। देखो ये और ये, इसका नाम क्या है सर? डीई, ठीक है सर, इसको डीई पुकारेंगे अपन। खराश हो रही है बॉस, डीई। और सर नीचे एक और लाइन दी गई है, इसको अपन क्या पुकारेंगे बॉस? इसको क्यू आर। तो सर ये हो गया क्यू और ये हो गया सर आर। सर ये दोनों लाइन पैरेलल दी है, इसका मतलब सर ये जो ट्रांसवर्सल बनेगी ये सारे एंगल्स कॉरेस्पॉन्डिंग भी इक्वल देगी, ऑल्टरनेट भी इक्वल देगी और को इंटीरियर भी 180 देगी। देगी ना, को इंटीरियर एंगल्स जो हैं वो हमें प्लस करने पर 180 कब मिलते हैं? जब पैरेलल लाइंस की वजह से को इंटीरियर बने। और को इंटीरियर क्या होता है बॉस? डिब्बे वाले बॉक्स वाले एंगल। तो इसका मतलब बॉस ये जो ए पॉइंट है, <clears throat> ये जो ए पॉइंट है एंड दिस जो बी पॉइंट है बॉस, ये दोनों ए और बी पॉइंट है। अगर मैं इस एंगल की और इस एंगल की बात करूं तो सर इन दोनों को हम को इंटीरियर बोलते हैं और पैरेलल में बने हैं तो इनका सम 180 होगा ही होगा। बिल्कुल सही बात है। तो सर जल्दी से लिख दीजिए <clears throat> डीई गिवन लिखेंगे बच्चों अपन, ठीक है सर। क्या गिवन लिखेंगे बच्चों? हम गिवन लिखेंगे DE is parallel to QR. Sir हमको डीई और क्यूआर पैरेलल दिए गए हैं। यार सही कह रहे हो यार तुम, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। अब जब ये दोनों पैरेलल दिए तो ये क्या है सर? एन, एन एक ट्रांसवर्सल है, तो इसका मतलब अगर ये दोनों पैरेलल दिए, एन ट्रांसवर्सल है, तो boss E A B R B A दोनों का सम 180 होगा, को इंटीरियर बना रहे हैं। बिल्कुल सही बात है बॉस, जल्दी से लिख लीजिए। देखो E A B angle E A B boss बच्चों ये वाला है E A B, this is E A B, ठीक है। और R B A, angle R B A, sir ये दोनों 180 के इक्वल होंगे क्योंकि सर ये पैरेलल की वजह से को इंटीरियर्स हैं, ठीक है। रीजन लिखना पड़ेगा क्या, को इंटीरियर Angles, बस इतना लिख दोगे आप, चेक करने वाला समझ जाएगा कि हाँ बॉस, ही और she knows the concept. तो सर ये है को इंटीरियर Angles, भैया बंद कर दो, ठीक है सर, बात समझ में आ गई? यस सर बिल्कुल आ गई। <clears throat> बच्चा गौर से सुनियो यार, ये जो एंगल है और ये जो एंगल है इनका सम है सर 180, ठीक है सर। अगर इसका बाइसेक्टर बने और इसका बाइसेक्टर बने, अब बाइसेक्टर क्या होता सर? सर ई ए बी का ये हाफ हो जाएगा, ये हाफ हो जाएगा सर, आर बी ए का ये हाफ और ये हाफ। मेरी बात सुन बेटा, मेरी बात सुनना बेटा, सुनना बेटा जल्दी से। इसका नाम है P A A P. Sir दो लाइन लिखेंगे, दो लाइन सर इसके नाम, A P bisect, A P bisect E A B, angle E A B, ठीक है सर, ठीक है। तो इसका मतलब सर पी ए बी और ई ए पी ये दोनों क्या हो जाएंगे सर? इसका मतलब, इसका मतलब एंगल ई ए पी दोनों बराबर हो जाएंगे, ई ए पी इक्वल हो जाएगा किसके? पी ए बी के। हाँ यार पी ए बी के इक्वल हो जाएगा, दोनों बराबर हो जाते बेटा। और ये दोनों क्या होंगे सर? सर ये दोनों होंगे ई ए बी के हाफ, तो इनको लिखेंगे ई ए बी का हाफ, ठीक है बॉस, इनको लिख दिया ई ए बी का हाफ, ठीक है सर। अच्छा बीपी भी बाइसेक्टर है तो सर यहां पर बीपी बाइसेक्ट पूरा लिखना पड़ेगा, BP bisects angle, BP bisects angle, कौन सा एंगल? आर बी ए, ये पूरा एंगल बीपी बाइसेक्ट कर रहा तो एंगल आर बी ए, ठीक है बॉस। तो इसका मतलब सर, इसका मतलब sir R B P, P B A ये दोनों एंगल इक्वल हो जाएंगे और आर बी ए के आधे आधे हो जाएंगे। तो सर जल्दी से लिख दें R B P angle R B P equal हो जाएगा सर पी बी ए के, इसके बेटा इसके एंगल पी बी ए और सर जी ये दोनों किसके इक्वल होंगे? दोनों होंगे बेटा आर बी ए, ये पूरे एंगल के इसके आधे, हाफ एंगल आर बी ए का हाफ। ठीक है सर। सर ये इक्वेशन वन और ये इक्वेशन टू। ठीक है सर, जरा इसको उठा बेटा, वन एंड टू नहीं देते हैं यार, इसको थ्री एंड फोर देते हैं। ये इक्वेशन टू और ये इक्वेशन थ्री, और इसको बना लेते हैं बॉस अपन इक्वेशन नंबर वन। इक्वेशन वन उठाओ बॉस, बस खेल खत्म, पैसा हजम। देखो इक्वेशन वन उठाते हैं, क्या है equation one? E A B angle, E A B plus angle R B A, R B A is equal to one eighty. ठीक है बॉस, इज इक्वल टू वन एट्टी। अब सर एक काम करते हैं अपन इक्वेशन वन को डिवाइड करते हैं टू से। तो सर इसको भी टू से डिवाइड करना पड़ेगा, इसको भी टू से डिवाइड करना पड़ेगा और इसको भी टू से डिवाइड करना पड़ेगा। बात समझ में आ गई? यस सर। बच्चों गौर से देखो, ई ए बी का हाफ, आधा, यार मैं कह रहा हूं गौर से देखो, ई ए बी का हाफ क्या है? ई ए बी का हाफ ये भी है और ये भी है। सर हम इसको लिखेंगे पी ए बी, इसको लिखेंगे, हम इस ट्रायंगल के अंदर आना चाहते हैं, पी ए बी इसको लिखेंगे। ई ए पी भी लिख सकते हैं पर उसका काम नहीं है, हम पी ए बी लिखेंगे। हमने देखा ई ए बी का हाफ पी ए बी है, ये भी है पर इसको लिखना नहीं है, ये लिखते हैं अपन। तो सर इसकी जगह हम लिखेंगे एंगल पी ए बी प्लस, बच्चों इसको देखो यार, ये क्या है सर? ये जल्दी से देखो यार, जल्दी से देखो बच्चों, कितना बढ़िया क्वेश्चन समझ में आ रहा है ना, जल्दी से देखो बॉस, देखो जल्दी से, ये क्या है सर? आरबीए का half, RBA divided by two. Sir RBA का हाफ ये भी है और ये भी है, तो हम पीबीए लिखेंगे बच्चों, हम पीबीए ये वाला लिखेंगे बॉस, ये वाला इसको लिखेंगे हम, ठीक है, क्योंकि हमें ट्रायंगल के अंदर जाना है। तो सर इसकी जगह हमने लिख दिया angle PBA is equal to 18 का हाफ, 180 का हाफ सर 90। बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट लाइन आ गई है। अब उस ट्रायंगल में अपन को एपीबी निकालना है, एपीबी ये वाला निकालना है सर ये, ठीक है। इस ट्रायंगल में एंगल सम प्रॉप लगा दो बॉस, ये निकालना है अपन को, एंगल सम प्रॉप लगा दो, प्रॉप मतलब प्रॉपर्टी बॉस, ठीक है। एंगल सम प्रॉपर्टी लगाते हैं, जल्दी से लगाते हैं, कोई समस्या नहीं है सर, ठीक है। चलो देखो, इन ट्रायंगल एपीबी, यहां बना दूं क्या? चलो छोटा सा बना देता हूं यार, ये है ए पी बी। चलो sir, in triangle APB angle sum property अपन पूरा लिखेंगे, आप पूरा लिखना इन ट्राइंगल एपीबी, मैं लिख रहा हूं angle sum property, angle sum property. लो बॉस आंसर आने वाला है, दो स्टेप में आंसर, ठीक है sir. This angle plus this angle plus this, इसका नाम क्या है सर? एंगल बी ए पी, या इसका नाम क्या है सर? इसका नाम, इसका नाम क्या है? ये वाले एंगल का नाम पी ए बी लिख sir, angle P A B, P A B plus boss इसका नाम बताओ क्या है? इसका नाम है पी बी ए, पी बी ए लिख बेटा, एंगल पी बी ए लिख बेटा, पी बी ए प्लस इसका नाम क्या है? ए पी बी, ए पी बी लिख बेटा, एंगल ए पी बी यहां लिख दे रहा हूं मैं, angle A P B is equal to boss 180 degree, है ना। थोड़ा सा इसको कट कर दें, साइड में खिसका दें क्या इसको? हाँ अभी ठीक है, ये ठीक है, हम्म, ठीक है, हम्म, इट इज फाइन नाउ, ठीक है। चलिए सर, सर इन दोनों का सम हमारे पास ये 90 डिग्री है, इन दोनों का सम हमारे पास 90 डिग्री है बॉस। अब अगर इन दोनों का सम हमारे पास 90 डिग्री है तो 90 डिग्री की भाई रखो जल्दी से वैल्यू, सॉल्व करो, एपीबी आ गया। देखो 90 plus angle APB is equal to APB, ABP नहीं सर, APB is equal to 180। लीजिए एपीबी आ गया, एपीबी आ गया, आ गया, आ गया, ये आंसर हमारा आ गया। सर 90 उधर गया, माइनस हो गया, तो एपीबी कितना आया सर? 90 डिग्री। बॉस ये हमारा आंसर आ गया। कॉपी कर लो यार, है ना, जल्दी से कॉपी कर लो so that we may move on to next question. भैया अगले प्रश्न की तरफ प्रस्थान करें अपन। चलो चलो बॉस, अब हम चलते हैं अपने आखिरी सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ, इस सेशन के, इस बढ़िया से सेशन के लास्ट क्वेश्चन की तरफ। सर इसको क्लियर कर देते हैं और चलते हैं आखिरी सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ, जो एक्चुअली मेरे हिसाब से तो लॉलीपॉप है। लॉलीपॉप इन द सेंस बहुत आसान क्वेश्चन। सर किसी भी ट्रायंगल के तीन Angles जब रेशियो में दिए होते हैं बॉस, तो हम क्या करते हैं, उन रेशियो को ब्रेक कर देते हैं और रेशियो को ब्रेक कर देते हैं। तो मान के चलो एंगल ए जो अंदर बैठा है वो टू को डिनोट कर रहा है, एंगल बी जो है ट्रायंगल के अंदर वाला वो एंगल थ्री को डिनोट कर रहा है, और एंगल सी जो है अंदर वाला वो एंगल सी फोर को डिनोट कर रहा है। पर इनको ब्रेक करने के बाद इनके साथ चिपक जाएगा एक्स। देखो भाई, तीनों के साथ एक्स मल्टीप्लाई हो गया, एक्स मल्टीप्लाई हो गया, एक्स मल्टीप्लाई हो गया। जब आप रेशियो ब्रेक करते हो तो एक कॉमन रेशियो आके उन नंबर्स के साथ चिपक जाता है, मल्टीप्लाई हो जाता है बॉस, ठीक है। अब सर हमको पता है बहुत ही अच्छे से कि सर जी किसी भी ट्रायंगल में एंगल सम प्रॉपर्टी काम करती है बॉस। हाँ सर करती है। तो यार मेरे प्यारे बच्चे, एंगल सम प्रॉपर्टी के अनुसार हम क्या बोल सकते हैं sir? Sir angle sum prop, prop लिख दिया बॉस मैंने, देख रहे हैं प्रॉप, ये प्रॉपर्टी है यार ये, ठीक है। तो एंगल सम प्रॉपर्टी के हिसाब से सर अगर तीनों इंटीरियर Angles को आप जोड़ोगे तो पाओगे इक्वल टू में क्या सर, 180 डिग्री, है ना बॉस, इक्वल टू में 180 डिग्री। तो सर जल्दी से निकाल लेंगे हम टू ए थ्री ए और फोर ए का सम। तो ये हो गया boss two x, two A three A बोल रहा था मैं, टू एक्स थ्री एक्स और फोर एक्स का सम निकाल लेते हैं सर, इक्वल टू में आएगा बॉस 180। जैसे ही हम x की वैल्यू यहां से निकाल लेंगे ना, टू एक्स और थ्री एक्स फाइव, फाइव और फोर नाइन, नाइन एक्स आ गया sir. Nine x is equal to one eighty, x की वैल्यू क्या आई बॉस, x की वैल्यू आई one eighty upon nine, twenty, twenty degree या ट्वेंटी आपकी इच्छा है। अब वो पूछ रहे find all the angles of the triangle, भैया हो गया टू इंटू एक्स यानी टू इंटू बॉस ट्वेंटी, तो पहला वाला एंगल हो गया सर फोर्टी डिग्री। क्या हो गया बॉस, इक्वल टू फोर्टी डिग्री, बिल्कुल सही सर। दूसरा एंगल थ्री एक्स है यानी थ्री इंटू एक्स, तो सर थ्री इंटू ट्वेंटी यानी सिक्सटी डिग्री। क्या हुआ boss, is equal to sixty degree, ठीक है सर। तीसरा एंगल हुआ फोर इंटू एक्स यानी फोर इंटू ट्वेंटी, तो सर ये हो गया अपना एटी डिग्री।
ठीक है बॉस, तो ये हमारे आंसर हो गए 40, 60 एंड 80। आई होप आपको सारे क्वेश्चंस मजेदार तरीके से मैंने समझा दिए हैं। एंड बेटा क्वालिटी एजुकेशन मतलब Magnet Brains, है ना। We always believe in quality education and that too free of cost. कोई पैसा वैसा नहीं लिया जा रहा है आपसे, ठीक है। बिना पैसे लिए अगर आपको इतनी बेहतर क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड की जा रही है तो कुछ ना कुछ तो दिमाग में मोटिव होगा, है ना। और मोटिव सिर्फ एक है कि आपका भला हो, सिर्फ एक मोटिव कि सर आपका भला हो, है ना। क्लास 9th हो, टेंथ हो बॉस, इलेवेंथ हो, ट्वेल्थ हो, कुछ भी हो सर, कुछ भी हो, कोई भी क्लास हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, अगर Magnet Brains free of cost best education provide कर रही है, क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कर रही है, तो सर कुछ तो मुद्दा होगा, और वो मुद्दा है बॉस आपका अच्छा, सोसाइटी का अच्छा। अगर आपका अच्छा होगा, आप डेवलप होगे अंदर से, आपके कॉन्सेप्ट्स हमारे थ्रू बिल्डअप होंगे, तो यार हम लोगों को भी कहीं ना कहीं बहुत प्राउड फील होता है कि यार ये देखो Magnet Brains के पढ़ाए हुए बच्चे जा रहे हैं, ये मैंने पढ़ाया था इस बच्चे को, मैंने उस बच्चे को पढ़ाया था। मैं कैसे नाम याद रख सकता हूं? मैं तब नाम याद रख सकता हूं जब मेरे लाइव क्लासेस में, मेरे रिकॉर्डेड क्लासेस में, जितने भी टाइप के क्लासेस हो बॉस, उसमें वो बच्चा रेगुलरली पढ़ाई करने आए। भैया रिकॉर्डेड क्लास हो तो कमेंट्स में छोड़कर जाए अपना फीडबैक, सर मजा आया इस क्लास में, ये क्वेश्चन सर बहुत टफ लगता था लेकिन अब बहुत आसान लग रहा है, या सर आप इस क्वेश्चन को इंप्रूव करके पढ़ा सकते हो। फीडबैक दो ना बॉस, फीडबैक दोगे तभी तो वी विल ऑल्सो इंप्रूव, है ना। फीडबैक के लिए सबसे अच्छा जरिया है कमेंट्स। मैं लिटरली एक एक कमेंट्स पढ़ता हूं, ठीक है। तो बॉस आपको हम, देखो आप हमें तो पहचानते हो, लेकिन हम टीचर्स आपको कैसे पहचाने, उसका एक ही तरीका है बॉस, लाइव में, लाइव क्लासेस चलें जो, रिकॉर्डेड क्लासेस चलें जो, बढ़ चढ़ के हिस्सा लो। क्या है, स्पैमिंग से बचो, है ना, फालतू की बकवास से बचो, कुछ नहीं रखा इन सब चीजों में बॉस, पछताओगे नहीं तो आगे चल के टाइम बर्बाद हो जाएगा यार, बर्बाद हो जाएगा, बहुत टेंशन हो जाएगी, फिर रोगे बैठ के कि यार काश वो टाइम मैंने अच्छे से यूटिलाइज कर लिया होता, पढ़ाई कर ली होती। ठीक है, चलो आज के लिए इतना ही काफी है, फिर आगे चल के कभी आपको और मोटिवेट करूंगा, लेकिन फिलहाल अपन अलविदा लेते हैं इस सेशन से, जल्दी मिलेंगे भाई। आप हमारी वेबसाइट पर भी जा सकते हो, you need to just type W W W dot Magnet Brains dot com, आप टाइप करोगे आपको हमारी वेबसाइट ओपन होके मिल जाएगी। वेबसाइट मिल जाए तो बॉस वेबसाइट पे पढ़ाई कर लेना, सारे वीडियोस वेबसाइट पे भी बढ़िया तरीके से अच्छे सीक्वेंशियल फॉर्म में लगे हुए हैं, जहां पर आपको वीडियोस देखने का कोई पे नहीं करना है बॉस। वीडियोस देखते समय आपको कोई ऐड नहीं मिलेगी बॉस, बढ़िया टेंशन फ्री होकर पढ़ाई करो और मस्त जियो, राइट। और अपनी क्लास में तो टॉप करो यार एटलीस्ट, फिर तो अपन को Magnet Brains के जब चैनल पे वीडियोस चलेंगी उस पे तो टॉप करना ही है यार, है ना। चलो इसके बाद सर आप हमारे ऐप को भी इंस्टॉल कर सकते हो। गूगल प्ले स्टोर पर जाओ, ऐप सर्च करो Magnet Brains, आपको ऐप मिल जाएगी, इंस्टॉल करो, बढ़िया से उसको रेटिंग दो, फीडबैक दो और उस पर भी पढ़ाई करो। चलो बॉस, जल्दी मिलेंगे सेकंड और नेक्स्ट लेक्चर में। Till then happy learning, take care, bye.